हाँ जी, ज़रा एक बार बताइएगा आवाज़ वगैरह क्लियर आ रही है कि नहीं, ताकि आज का सेशन बढ़ाया जा सके। तो एक बार ज़रा जल्दी से बता दिए आवाज़ वगैरह क्लियर है कि नहीं। चलिए, तो स्वागत है आप सभी का teachers adda के प्लेटफॉर्म पे, जहाँ पे आपकी आगामी परीक्षा की करवाई जा रही है तैयारी। ठीक है, तो भाई आपकी जो ctet की क्लास का टाइम टेबल है यूट्यूब का, वो सुबह नौ बजे साइंस है, दस बजे अवधेश सर के साथ, फिर ग्यारह बजे फिर से मेरे साथ, ठीक है, बारह बजे आपका हिम, हिमानी मैम, और रात में भी ले रही है हिमानी मैम आपकी, ठीक है, एक बजे नवनीत सर, ठीक है, दो बजे आपकी निधि मैम, तीन बजे आयुष सर, चार बजे अनुपम सर, ठीक है, और छः बजे आपकी एसएसटी की क्लास होती है, that is आपकी सनी सर के साथ। और वापस से अब से शाम को सात बजे चला करेगी आपकी क्लास। अब देखिए सात बजे वाली क्लास, ये इसका पर्पस क्या लाने का, देखिए पहले आपका एग्जाम ऑफलाइन मोड का हुआ करता था, ठीक है, ऑफलाइन में आपके ज़्यादातर क्वेश्चन एनसीईआरटी बेस्ड हुए। फिर दो साल पहले, ठीक है, ऑफलाइन में मतलब दो हज़ार उन्नीस में पूरा पेपर आपका साइंस बेस्ड आया था, मतलब एनसीईआरटी नहीं पूछी गई, साइंस बेस्ड और जीके बेस्ड पूछा गया, चाहे आप जुलाई की बात करें चाहे आप उसकी बात करें, ठीक है। फिर आपका क्या हुआ, ऑनलाइन होने लगा, मतलब कोरोना आ गया उसके बाद ऑनलाइन होने लगा। ऑनलाइन में आपके, ठीक है, दो हज़ार ग्यारह में तो थोड़े, सॉरी दो हज़ार इक्कीस वाले पेपर में तो थोड़े कम पूछे गए थे, बट जो आपका दो हज़ार बाईस और तेईस वाला सेशन हुआ था उसमें आपके अजीब अजीब टाइप के साइंस के क्वेश्चन, ठीक है, आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन, ये सारे पूछे गए, ज्योग्राफी के क्वेश्चन पूछे गए। तो बेसिकली शाम वाली सीरीज आपके ऐसे ही क्वेश्चनों को ध्यान में रखने के लिए करी गई है। हालांकि अभी आपका बीस अगस्त को होने जा रहा है, ठीक है, तो बीस अगस्त को जो होगा नाइन्टी परसेंट मैं श्योरिटी ले रहा हूँ कि आपका एनसीईआरटी बेस्ड ही पूछेगा। But what if, what if condition लग जाती है, what if अगर एनसीईआरटी बेस्ड नहीं आया तो, तो क्या करोगे तुम? तो टीचर पे तुरंत ब्लेम डाल दोगे सर आपने नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो ये शाम वाली सीरीज़ जो है ये प्रस्तावित प्रश्नों की सीरीज़ बनाई गई है आपके लिए एनसीईआरटी की। इसमें हम सारी चीज़ करेंगे, ठीक है, NCERT third fourth fifth class से कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, क्या बनाए जा सकते हैं साइंस से, क्या बनाए जा सकते हैं आर्ट एंड कल्चर से, क्या बनाए जा सकते हैं ज्योग्राफी से, तो ये सारे क्वेश्चन करेंगे। Is that clear? Sir you look like Arijit Singh, thank you. तो शाल we start? Start करें?
तो एक बार जल्दी से सेशन को शेयर कर दो। और आपका अड्डा का बेसिकली रिकॉर्ड ब्रेकिंग सिलेक्शन, ठीक है, आपका ऑफर चल रहा है, ठीक है। इसमें आपको कोई भी आपका बेसिकली महापैक लेंगे वो आपको डबल वैलिडिटी के साथ, पहली चीज़ तो डबल वैलिडिटी दी जा रही है, मतलब अगर एक साल का है तो दो साल हो जाएगी, छः महीने का है तो एक साल हो जाएगी, और साथ ही साथ आपको फ्लैट 77% डिस्काउंट मिल रहा है। इसके लिए आप क्या करें, साइट पे जाए, ठीक है, साइट पे जाए और आपका कूपन कोड यूज़ करें कोई भी बैच परचेज करते समय वाई सेवन नाइन फोर, ठीक है। तो जब आप ये वाला कोड यूज़ करेंगे आपको फ्लैट 77% डिस्काउंट मिलेगा और डबल वैलिडिटी भी मिलेगी। तो इसी के साथ आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो है वो आपका ये है कि थोड़ा सा इसमें आपका इस क्लासेस में ये चेक होगा कि मेरे को असाइन किया गया
नहीं सर, मेरी डेली होती है।
पता नहीं,
आपका नाम क्या था? नाम नाम भवन।
भवानी भवानी भवानी। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर पहला आपसे जो पूछ रहा है वो ये पूछ रहा है कि find out the correct statement, सही कथन का पहचान करें। पीट, बिटुमन और lignite are three types of coal, ठीक है। पीट, बिटुमन और लिग्नाइट कोयले के प्रकार है। कोलतार और coke are the allotropes of carbon, ठीक है। को, को, सॉरी, कोलतार और कोक कार्बन के क्या है, अपरूपक है, ठीक है। Anthracite is obtained from petroleum, ठीक है, एंथ्रासाइट आपका पेट्रोलियम से प्राप्त किया जाता है। Crude oil is obtained from sea bed rocks, ठीक है, आपका जो कच्चा तेल है, ठीक है, जिसको हम पेट्रोलियम भी बोलते हैं, वो आपका सी बेड रॉक से, मतलब समुद्र की तल की चट्टानों से प्राप्त होता है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? A will be the right answer. चलिए, answer to this question will be, देखते देखिए आपका जो कोयला है, कोल, इसके चार प्रकार होते हैं, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट, ठीक है। पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस, एंथ्रासाइट, ये चार प्रकार के आपके कोयले होते हैं। यहाँ पीट है, ये बिटुमन है। बिटुमन बेटा कोयला नहीं होता, इसको आप बिटुमन और एस्फाल्ट, डामर भी बोलते हो, कोलतार भी बोलते हो, ठीक है। Bitumen is not a coal, bitumen एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, जबकि बिटुमिनस एक कोयला है। पहला गलत हो गया, ठीक है। Coal tar and cokes are the allotropes of carbon, ठीक है। कार्बन के एलोट्रोपक अपरूपक की बात करें, कार्बन के एलोट्रोप की बात करें, अपरूपक की बात करें, तो देयर आर टू अपरूपक ऑफ कार्बन, कौन कौन से? एक है ग्रेफाइट नेचुरली मिलने वाले और एक है डायमंड। आर्टिफिशियल तो तीन चार है। ये कार्बन के अपरूपक है। कोलतार कोक क्या है? कार्बन के अव्यवस्थित रूप है, एमॉर्फस फॉर्म है, एमॉर्फस फॉर्म, अव्यवस्थित रूप। अव्यवस्थित रूप में आता है आपका कोल, कोलतार और आपका कोक। ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। Anthracite is obtained from petroleum, ये भी गलत हो गया। Crude oil is obtained from sea bed rock, ये सही बात है। आपका जो कच्चा तेल है वो आपके समुद्र तल की चट्टानों से प्राप्त किया जाता है और जिन चट्टानों से मिलता है इन चट्टानों को हम बोलते हैं सेडिमेंटरी रॉक, अवसादी चट्टान, अवसादी चट्टान। ठीक है, तो अवसादी चट्टानों से प्राप्त किया जाता है। तो D will be the right answer, D इसका सही जवाब है। चलिए अगला क्वेश्चन, ठीक है, select the incorrect statement about the snake. ठीक है, सांप के बारे में गलत कथन का चयन करें। भारत में, ठीक है, चार जहरीले सांप मिलते, ठीक है, विश्व का सबसे जहरीला सांप, ठीक है, इनलैंड ताइपन है, ठीक है, रेटिकुलेट पाइथन जालीदार अजगर सबसे बड़ा सांप है। The medicine of snake obtain from the bark of cinchona, जो सांप की दवाई होती है वो आपके सांप सिंकोना की छाल से प्राप्त होती है। तो गलत कथन पहचानना है। Very good, very good, very good. Answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है that is D will be the right answer. ठीक है, सिंकोना से कभी भी आपकी सांप की जहर की दवाई नहीं मिलती। देखिए, लोहे को लोहा काटता है, जहर को जहर काटता है, तो सांप के जहर की दवाई जो है, ठीक है, स्नेक के वेनम, सांप के जहर के लिए जो दवाई दी जाती है उन दवाइयों को हम एंटी वेनम या फिर एंटीसेरा बोलते हैं, प्रति जहर या प्रतिसेरा बोलते हैं। और ये जो आपका है ये भी सांपों से ही तैयार करी जाती है। बाकी आपका जो सिंकोना की छाल से जो मेडिसिन तैयार होती है उस मेडिसिन को हम कुनैन बोलते हैं, कुनैन बोलते हैं। और ये कुनैन आपका एंटी मलेरियल, प्रति मलेरिया के खिलाफ लड़ने वाली ड्रग है। तो D will be the right answer, D इसका सही जवाब है। ठीक है, तो answer to this question will be D. Next thing is which of the following state has a coast on Bay of Bengal. ठीक है, अगर हम बात करें ये आपका क्या है, बेसिकली पेनिसुलर है। पेनिसुलर मतलब ऐसे लैंड रीजन जो तीन तरह से आपका पानी से घिरे हुए। ये आपकी बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, ये आपका अरब सागर है और ये वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। अरब सागर की तरफ कौन से राज्य पड़ते हैं, बंगाल की खाड़ी की तरफ कौन सा राज्य पड़ता है, हिंद महासागर की तरफ कौन सा पड़ेगा। अभी तक हिंद महासागर का नहीं पूछा गया, बंगाल की खाड़ी और अरब सागर वाले तो पूछे गए। चलिए answer to this question will be D will be the right answer. देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़े, पूछा गया कौन सा राज्य। अगर आप नक्शा देखोगे तो राज्य में यहाँ चार राज्य पड़ते हैं, ठीक है, कौन कौन से। इस साइड में आपका तमिलनाडु है, ये तमिलनाडु है, तमिलनाडु के ऊपर में यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, ठीक है। फिर इस साइड में आपका बेसिकली, ठीक है, उड़ीसा है, मतलब ये ऐसे आ जाता है आपका, ऐसे में उड़ीसा है और इधर में आपका पश्चिम बंगाल है। तो राज्य तो केवल चार पड़ रहे हैं। पुदुचेरी आपका नो डाउट इधर ही पड़ता है, बट पुदुचेरी राज्य नहीं है, ये आपका यूटी है, केंद्र शासित प्रदेश है, इसलिए आंसर हो जाएगा क्या, D. D will be the right answer. चलो नेक्स्ट थिंग इज, अब देखो ये वाला क्वेश्चन 2011 का है, जब आपका ऑफलाइन होता था। Rashid took out his pair of spectacles and blew 2-3 times on it. The glasses of spectacles become hazy. The reason could be. Rashid ने अपना चश्मा निकाला और उस पर 2-3 बार फूंक मारी, ठीक है, चश्मे का शीशा धुंधला हो जाता है, कारण हो सकता है मुंह से पानी उसके चश्मे के कांच पर एक फिल्म बनाता है, उसके मुंह से निकलने वाली गर्म हवा वाष्पित होकर उसके चश्मे के शीशे पर पानी की परत बनाती है, उसके मुंह से निकलने वाली गर्म हवा उसके चश्मे के शीशे ऊपर छोटी-छोटी बूंदों के रूप में संघनित होती है, उसके मुंह से निकलने वाली ठंडी हवा उसके चश्मे के ग्लास पर एक छोटी बूंद के रूप में संघनित होती है। तो water from mouth form a film of glass of his, on his spectacles, the hot air from his mouth evaporated to form a water film on the glass of his spectacle, the hot air from his mouth condensed to form a tiny droplet on the glass of his spectacle, a cold air from his mouth condensed to form a tiny droplet of on the glass of his spectacle. तो very good, <clears throat> very good, very good. Sir जी मेरा आरजे रोशन सिंह सानू के नाम से आईडी अनब्लॉक करा दीजिएगा प्लीज़, ठीक है, बोल दूंगा करने के लिए, अभी तो कोई है नहीं स्टूडियो में जो अनब्लॉक करे, बोल दूंगा। चलो तो बेसिकली पहली चीज़ तो आप जो मुंह से हवा छोड़ते हो, आप खुद ही करके देख लेना एक्सपेरिमेंट, ये गर्म हवा होती है तो ठंडी हवा वाले तो ऑप्शन काट दो, ठीक है। दूसरी चीज, अगर वाष्पित हुई होती, अगर देखो देखो वाष्पित हो रही है तो वो क्या हो रही है, कोई फिल्म नहीं बना पा रही है। अभी क्या हुआ है, मैंने यहां पे क्या किया, ठीक है, तो एक फिल्म बन रही है। क्यों बन रही है? क्योंकि मुंह से जो एयर निकल रही है वो वाटर वेपर है, वो गर्म है, बट एनवायरनमेंट में जब आ रही है तो एनवायरनमेंट, सराउंडिंग एनवायरनमेंट थोड़ा ठंडा होगा, तो वो कंडेंस हो रही है, वहां पे संघनित हो रही है। तो C will be the right answer, C will be the right answer. ठीक है, वाष्पित होती तो बेटा, वाष्पित होती तो फिल्म नहीं बना पाती ना, वाष्पित तो हो के ऊपर उड़ जाती, फिल्म थोड़ी बना पाती। ठीक है, तो सी इसका सही जवाब है। प्लीज मॉर्निंग वाली क्लास की पीडीएफ सेंड कर दो, अभी डाल दूंगा, दोनों डाल दूंगा, इसकी भी डाल दूंगा, उसकी भी डाल दूंगा। चलो, which one of the following is a correct statement, निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन है? Malaria is caused when a female mosquito which has bitten a malaria patient bites another patient. Malaria is caused by mosquito bite at night time. Malaria is caused by a mosquito bite. Malaria is caused by female mosquito bite. इनमें से सही कथन कौन सा है? मलेरिया तब होता है जब एक मादा मच्छर जिसने मलेरिया के रोगियों को काटा हो, ठीक है, क्या किया हो, मलेरिया के रोगियों को काटा हो, किसी अन्य व्यक्ति को काटती है। मलेरिया रात के समय मच्छर के काटने से होता है, मलेरिया मच्छर के काटने से होता है, मलेरिया मादा मच्छर के काटने से होता है। फिफ्थ का very good answer to this question will be A. ठीक है, देखिए let us suppose मुझे मलेरिया है, मैं बीमार पड़ा हुआ हूं, एक उधर से मच्छर आई, ठीक है, मुझे पप्पी ले गई, तो मेरे ब्लड के साथ इसका पैरासाइट कहाँ होता है? या तो ब्लड में देखने को मिलेगा, और अगर एग्जैक्ट लोकेशन देखनी हो तो आरबीसी के अंदर देख लेना और लिवर में देख लेना। ठीक है, आरबीसी के अंदर में इसकी जीवन चक्र चलता है, या फिर लिवर में इसकी आपकी थोड़ी बहुत वो चलती है साइकिल्स, वहाँ देखने को मिलता है, पूरी बॉडी में और कहीं नहीं देखने को मिलता। ठीक है, और सबसे ज़्यादा जो अफेक्टेड होता है आपकी बॉडी में ऑर्गन, वो एक स्प्लीन होता है और एक लिवर होता है मलेरिया में। तो यही जब उड़ते हुए तुम तुम्हारे पास आई और तुम्हें पप्पी दे दी, तो इसने क्या किया, उस ब्लड को जो इन्फेक्टेड ब्लड था मेरा, तुम्हारे अंदर ट्रांसफर कर दिया। ठीक है, तो जब तुम्हारे अंदर ट्रांसफर कर दिया, ठीक है, तो तुमको क्या मिलेगा, that is parasite मिलेगा तुम्हारे ब्लड में, और तुम्हें कॉज करेगा क्या, malaria. A will be the right answer. कौन सा टेस्ट कराते हैं मलेरिया को चेक करने के लिए, कौन सा टेस्ट कराते हैं, टेस्ट का नाम क्या है? मलेरिया को टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट कराते हैं, उस टेस्ट का नाम क्या है?
Very good. तो मलेरिया को टेस्ट करने के लिए, मलेरिया या डेंगू जो भी है टेस्ट करने के लिए दो टेस्ट होते हैं, एक आरडीटी होता है, एक सीबीसी होता है, ठीक है। आरडीटी को हम बोलते हैं रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट, ठीक है। सीबीसी को हम बोलते हैं सेल ब्लड काउंट, ठीक है। तो आपने ये सभी करवाए होंगे जब भी आपने ब्लड की चेक करवाया होगा, तो A will be the right answer now, ठीक है। अब देखो एडवांस क्वेश्चन कैसे बनते हैं आपके साइंस से। आप सभी ने पढ़ लिया क्या, सिंकोना, ठीक है। तो आपके जो एग्जामिनर है, सिंकोना तो बहुत बार पूछ चुके हैं, छाल से इसकी वो बनती है मलेरिया की दवाई, थोड़ा सा एडवांस पूछ देते। जैसे कि पिछली बार में एक जो एमएससी बायो का क्वेश्चन आया था पक्षियों के पंखों के ऊपर, ठीक है। अब एमएससी बायो की तो तुम्हें नॉलेज नहीं है, तो ऐसे ही ये तुम्हारे क्वेश्चन बना दिए जाते कि सिंकोना पौधे के परिवार से संबंधित है, लेग्यूमिनोसी फैमिली से, सोलेनेसी फैमिली से, रूबिएसी फैमिली से, एस्टरेसी फैमिली से। कि आपका जो सिंकोना का पौधा है ये कौन से परिवार का सदस्य है। वेरी गुड, ठीक है। तो लेग्यूमिनेसी यहाँ दलहन आती है, सोलेनेसी एग प्लांट मतलब आ, आपकी उसकी फैमिली है, क्या बोलते हैं, बैगन की, ठीक है। ये सदस्य है आपका रूबिएसी फैमिली का, ठीक है। और सिंकोना कहाँ से आया था, ये नेटिव कहाँ का है, कोई पूछे कहाँ है इसकी उत्पत्ति कहाँ की है, तो सिंकोना का जो पौधा है ये आपका साउथ अमेरिका, दक्षिण अमेरिका से आया था, दक्षिण अमेरिका। तो दक्षिण अमेरिका से आया था आपका सिंकोना का पौधा। तो answer to this question will be, offline में हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम होगा क्या? हाँ, एक साइड इंग्लिश लिखी रहती है, एक साइड हिंदी लिखी रहती है। सर्च करो, पुराने पेपर पड़े हुए हैं कई साइड पे, 2015, 2014, 2013, 2011 का बहुत मुश्किल से मिलता है। Find out the correct one. Jugaad Rajasthan, Vallam Gujarat, trolley Assam या रॉकी पाथ हिली एरियाज। एट्रेमेशिया दोनों यूज करते हैं मलेरिया के लिए, हाँ, बट एट्रेमेशिया उमा शुक्ला पीजीटी वालों उसको पढ़ाया जाता है। और भी बहुत सारे ड्रग है, केवल एट्रेमेशिया नहीं है, और भी बहुत सारे ड्रग है एंटी मलेरियल। चलिए very good, answer to this question will be, देखिए जुगाड़ आपका कहाँ यूज कर रहे हैं, पूरे भारत में जुगाड़ यूज हो रही है, वो वाली जुगाड़ नहीं, ये अलग चीज है। ये आपकी मोटरसाइकिल है जिसके पीछे लकड़ी का फट्टा फिट है। वल्लम एक तरह की छोटी नाव है जो कि आपकी केरल में यूज होती है। ट्रॉली बेसिकली आपके क्या दो तरफ से आपके बांध दिए जाते हैं, क्या आयरन का पोल या तो किसी पत्थर से या फिर किसी मोटे पेड़ के ट्रंक से, तने से, उसके ऊपर ट्रॉली लगा के पुली के सहारे खींचा जाता है। कहाँ पे? लद्दाख में, ठीक है। असम की बात करें तो असम में आपका बांस का पुल से पार किया जाता है, और उत्तरांचल या फिर उत्तराखंड या फिर आपकी हिली एरिया, नॉर्दर्न एरियाज में, ठीक है, आपका पथरीले रास्तों के थ्रू हम जाते हैं क्या school. D will be the right answer. Next thing is which one of them following cause respiratory failure. कौन आपको श्वसन विफलता का कारण बनेगी, दम घोट के मार देगी, ठीक है। तो देखिए अलग अलग गैसेज है, ये नाइट्रस ऑक्साइड है, ये ओजोन है, सल्फर डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है। सारे गैसेज में, सारी गैसेज में जितनी भी आपकी गैसेज हैं, सबसे, सर प्लीज बुक की पीडीएफ भी सेंड कर दीजिए। अच्छा, सबसे ज़्यादा खतरनाक जो गैस मानी जाती है, लीथल गैस जो मानी जाती है, वो कार्बन मोनोऑक्साइड मानी जाती है। ये आपका रेस्पिरेटरी फेलियर कॉज करती है, दम घुटना जिसे हम कहते हैं, वो कॉज करती है, दम घुटना। तो रेस्पिरेटरी फेलियर कॉज करती है, दम घुटना कॉज करती है, ठीक है। सल्फर डाइऑक्साइड, इसका क्या आपके ऊपर इफेक्ट है, क्या आपको नुकसान पहुंचाती है सल्फर डाइऑक्साइड? बिल्कुल पहुंचाती है। स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम, चर्म रोग कॉज करती है, ठीक है। नाइट्रस ऑक्साइड, क्या नाइट्रोजन के ऑक्साइड आपको नुकसान पहुंचाते हैं? बिल्कुल पहुंचाते हैं भाई। नाइट्रोजन का कोई भी कंपाउंड होगा, नाइट्रोजन का कोई भी यौगिक होगा, ठीक है, आई इरिटेशंस कॉज करेगा, आंखों में जलन जरूर कॉज करेगा। इसलिए आपकी जो पुलिस वाले सबसे फेमस गैस यूज करते हैं, टीयर गैस, वो भी नाइट्रोजन का कंपाउंड है, अमोनिया, ठीक है। ओजोन, ओजोन आपका दो चीज करती है, ठीक है। ओजोन एक तो आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम देगी, श्वास में तकलीफ देगी, श्वास में तकलीफ, साथ ही साथ ओजोन आपकी ये ऐसी गैस है जो आई इरिटेशन के साथ साथ, आंख में जलन के साथ साथ सांस में तकलीफ बढ़ाती है। तो ये सारी गैसेस के रोल है, ठीक है। साथ ही साथ इसके ऊपर अलग से क्वेश्चन आया सल्फर डाइऑक्साइड के ऊपर कि ये सल्फर डाइऑक्साइड आपका एसिड रेन का मुख्य कंपोनेंट होता है, अम्ल वर्षा का, ठीक है। ऐसी वर्षा जिसका पीएच मान 5.6 या 5.8 से कम है, अम्ल वर्षा बोली जाती है। और एसिड रेन आपका बेसिकली, ठीक है, दो एसिड से बनती है, एक सल्फ्यूरिक अम्ल जिसका बेसिकली 60% पार्ट होता है और एक नाइट्रिक अम्ल जिसका बेसिकली 35% पार्ट, पार्ट होता है। रेस्ट 5% आपका वाटर वेपर, ठीक है, एच सी एल, इन सब का पार्ट होता है। क्लियर है? स्किन एंड चर्म एक है, हाँ, उसी को चर्म रोग बोलते हैं।
क्लियर है सभी को? चलो next question, find out the incorrect statement. ठीक है, गलत कथन का पहचान करें। हाथी आपका जमीन पर रहने वाला सबसे बड़ा जानवर है। व्हेल शार्क सबसे बड़ी मछली है। स्नेक सांप जो है पुंगी की आवाज सुन सकता है। डॉग कुत्ते जो है वो बेसिकली रात में भौंकते हैं टाइम पास के लिए। तो very good very good very good very good very good. गलत कथन कौन सा है? ठीक है, देखिए एलिफेंट लार्जेस्ट एनिमल है लैंड पे, सही बात है, दुनिया में तो नहीं बोला, लैंड पे जमीन पे बोला है। जमीन पे शार्क नहीं घूमती, तो एलिफेंट लैंड पे रहने वाला सबसे बड़ा जानवर है। Whale shark is the largest fish. सारी फिशेज में सबसे बड़ी जो मछली होती है वो शार्क होती है, और सारी शार्कों में सबसे बड़ी मछली जो होती है वो वेल शार्क होती है। ठीक है, ब्लू वेल नहीं, ब्लू वेल मछली नहीं है, नॉर्मल वेल नहीं, यहाँ वेल के साथ शार्क लगा हुआ है, तो मतलब ये एक शार्क है जो वेल जैसी दिखती है। शार्क की खासियत क्या है कि इनकी पीठ पे हमेशा ऐसे निकला रहता है, वेल में ऐसी कभी भी, ठीक है, त्रिकोना सा फिन नहीं निकलता है, ये शार्क की खासियत है। Snake can hear the sound of pungi. आपकी एनसीईआरटी भी बताती है कि जो सांप होते हैं वो सुन नहीं सकते, बहरे होते हैं, ए, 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 ये केवल जमीन का कंपन महसूस करते हैं। C will be the right answer. Dog howl in the night of for the time pass, ये सही बात है। जैसे कि कभी कभार तुम लोगों को रात में नींद नहीं आती तो तुम अपने भाई बहन में टुच्चा मार देते हो, ठीक है, ऐसे क्यों रे नींद आ रही है, वो कहता नहीं आ रही, चल बात करते। तो ऐसे ही जब कुत्तों को नहीं नींद वींद नहीं आ रही होती तो ये क्या एक दूसरे से कम्युनिकेशन कर लेते, कोई जाग रहा है? तो उधर से दूसरी जगह से रिप्लाई आ जाता, मैं अगर क्या कर रहा है, टाइम पास, तो इसलिए हाउल करते। और हम लोग जरूर इन्हें रात में यमराज दिखाई देते, जरूर चुड़ैल दिखाई देती, इसलिए रो रहे। सर पुंगी का क्या मतलब होता है? बीन, बीन जिसको बीन बोलते हैं, ठीक है, तो सांपों को बीन की आवाज नहीं सुनाई देती। चलिए, भारत का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? अगर आर्ट एंड कल्चर की क्लास करी हो जो मैंने ली थी संडे को, तो आपको पता होगा कि भारत का सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है।
सर ये CTET पेपर वन का क्लास है। हाँ साहिल सिंह, CTET पेपर वन का क्लास है, बट पहले ही सुन लो, ये वो क्लास है जो अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चंस आते हैं CTET में, उसके लिए लगाई गई है। अगर आपको वैसे मेन देखनी है जो आपके पूछे गए हैं क्वेश्चन, उसके लिए सुबह ग्यारह बजे चलती है सेम चैनल पे। सर ब्लू व्हेल क्या है? ब्लू व्हेल बेटा स्तनपायी जीव है, बच्चे पैदा करती है, जबकि शार्क और अपने बच्चों को दूध पिलाते, ठीक है। दुनिया का सबसे बड़ा जीव है ब्लू व्हेल, ठीक है, जबकि शार्क आपकी मछलियां है। सी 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 सी। चलिए, भारत का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? वीणा। आपकी आर्ट एंड कल्चर से जो क्वेश्चन आते हैं उसमें भी बताया गया, उस किताब में भी जो आर्ट एंड कल्चर की किताब है जिससे क्वेश्चन आए थे आपके दो हज़ार बाईस में, जो सब चिल्ला रहे थे आउट ऑफ द syllabus आया, किसी का पढ़ाया नहीं आया, अब हम क्या करें, ठीक है, तो उन लोगों के लिए ऐसे क्वेश्चन बनाए गए। तो भारत का सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है कौन सा? वीणा। और अगर आपसे कोई पूछे कि किसे, कौन से राज्य को वीणा का राज्य बोला जाता है, मतलब द स्टेट ऑफ वीणा, कौन से राज्य को बोला जाता है बताओ, कौन से राज्य को बोला जाता है स्टेट ऑफ वीणा? वो यहाँ की वीणा है बहुत फेमस है। और अगर नॉर्मली अगर तुम तुम्हें ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया कि सबसे पुराना कौन सा होना चाहिए, तुम्हारी जो ज्ञान की देवी है क्या बजा रही है? सितार थोड़ी बजा रही है। सितार ऐसे रख के बजाया जाता है, वीणा ऐसे बजती है, गिटार ऐसे बजता है, ढोलक ऐसे बजता है, थपड़ थपड़ थपड़। तो state of veena, very good very good Tejaswini, किसे बोला जाता है? आंध्र प्रदेश को बोला जाता है, ठीक है। तो आंध्र प्रदेश को हम, ठीक है, वीणाओं का राज्य बोलते हैं, ठीक है। तो वीणा की उत्पत्ति जो हुई है आंध्र प्रदेश से हुई है। चलिए, दो हज़ार उन्नीस जो out of the syllabus science से क्वेश्चन आया था ग्रेविटी से, फिफ्थ जुलाई में, ठीक है। If the mass of an object, हालांकि इस क्वेश्चन का एक नंबर सबको मिला था, क्यों मिला था अभी समझाता हूं। If the mass of an object is fifty K G then its weight on moon will be. देखिए, अगर कभी भी आपसे क्वेश्चन में मास दिया हो, क्वेश्चन में क्या दिया हो, मास दिया हो, और मास ही निकालने को पूछे, ये वो वाला मास नहीं है जो तुम्हारे सेट मैक्स में आता, आ गया है mass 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 mass, It is mass, it is a scalar quantity, एक सदिश राशि है जिसकी कोई दिशा नहीं होती, सॉरी अदिश राशि है, ठीक है, जिसकी कोई दिशा नहीं होती, है ना। तो अगर आपसे ऑप्शन में कोई ऐसा क्वेश्चन आए, ठीक है, मास दिया हो और मास ही निकालना हो, तो मास दिया है, जैसे कि मैं कह रहा हूं कि कोई वस्तु है जिसका बृहस्पति ग्रह पे मास 4000 किलोग्राम है, तो धरती ग्रह पे इसका मास द्रव्यमान क्या होगा? तो तुमको मास से तुमको मास निकालना है, तो तुमको मेरी कसम है मत बदलना, मत बदलना, वरना मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, ठीक है। तो जो दिया हो वही उतार देना, आंसर वही होगा। तो अगर मास से मास निकाला जाए तो मास कभी बदलता नहीं है, चाहे धरती पे कैलकुलेट करो चाहे कहीं कैलकुलेट करो, 4000 ही रहेगा। न्यूटन नहीं बेटा, केजी, शशि शेखर केजी, मास की यूनिट केजी होती है, न्यूटन फोर्स की यूनिट होती है, ठीक है। तो जब भी मास से मास निकाला जाए तो कुछ मत करना, जो दिया हो, जैसे यहां कितना दिया था 50 केजी, बट यहां वेट पूछ रहा है, बट हमको मास निकालना होता तो हम क्या लिख देते आंसर 50 केजी, खत्म, यही आंसर। बट यहां दे दिया क्या वेट निकालने को, यहां दे दिया क्या वेट निकालने को, तो एक फॉर्मूला निकलता है W equal to M into G. अब ये वाला मैंने क्वेश्चन चेंज कर दिया, इसके ऑप्शन चेंज कर दिए। ये जब आया था तो कुछ ऑप्शन ऐसे थे 60 न्यूटन, 60 केजी, 100 न्यूटन, 100 केजी, ऐसे क्वेश्चन आया था ये, ठीक है, मतलब ऐसे पूछा गया था। अब जब भी आपका W equal to M into G ये फॉर्मूला लगता है, वेट निकालना है, मास कितना दिया 50, धरती की ग्रेविटी कितनी होती है, ठीक है, आपका 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, आप चाहो तो इसे राउंड फिगर कर लो, 10 मान लेना, ठीक है। तो अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये आ जाएगा कितना, 500 न्यूटन आएगा, ठीक है। तो जो हमारा आंसर आ रहा था उससे आपके ऑप्शन मैच नहीं कर रहे थे, तो ctet ने सबको मुफ्त का एक नंबर दिया था, ठीक है। जो हमारा आ रहा था उससे, ठीक है, वो 98 न्यूटन आ रहा था, बट वहां पे ऑप्शन में था ही नहीं 98 न्यूटन, तो ctet ने सबको मुफ्त में एक एक नंबर बांट दिया था। चलो, तो यहां पे कितना होना चाहिए, ठीक है, यहां पे कितना होना चाहिए, W equal to M into G, ठीक है, M कितना दिया 50, G कितना है 9.8। देखो अब 100 से आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आ रहा है, ठीक है, 500 न्यूटन आना चाहिए, 500 न्यूटन आना चाहिए, बट 500 न्यूटन तो ऑप्शन में है ही नहीं। दैट मीन्स मैंने ये 10 नहीं माना है, दैट मीन्स एग्जामिनर ने इसे 10 नहीं माना है, एग्जामिनर ने कैलकुलेट किया है किससे, 9.8 से। तो 50 इंटू नाइन पॉइंट एट करोगे तो ये आ जाएगा कितना, 81 newton. 81 newton, C will be the right answer. Clear है, क्लियर है, ठीक है। तो अगर 500 न्यूटन होता ऑप्शन में तब हमको पता लग जाता कि भाई 10 माना गया है मान, ठीक है, ग्रेविटी कितनी मानी गई है धरती की, 10 मानी गई है, बट 500 न्यूटन तो ऑप्शन में है ही नहीं। दैट मीन्स ग्रेविटी एग्जैक्ट जो धरती की ग्रेविटी है वो कितनी मानी गई, 9.8, ठीक है, और उसको आप मल्टीप्लाई करके करोगे तो आएगा कितना, 81 न्यूटन। और जब भी आप वेट निकालेंगे, वेट की यूनिट हमेशा न्यूटन आएगी, केजी में मत निकाल देना। चलो, इनमें से कौन सा फल नहीं है, मैंगो, ब्रिंजल, ओखरा या फिर कैरेट। देखिए अगर आपको किसी भी चीज़ में बीज देखने को मिल रहा है, सिंपल सा अगर फल पहचानना हो, अगर आपको किसी भी चीज़ में बीज देखने को मिल रहा है, मिर्ची, टमाटर, भिंडी, ठीक है, तोरई, कद्दू, ठीक है, आपका कटेल, आपका सेब, आम, आपका नाशपाती, अगर आपको बीज देखने को मिल रहा है ऑटोमेटिकली वो फल हो जाती है, है ना। तो ये लॉजिक लगा लो इसमें, कर दो आंसर। शशि शेखर त्रिपाठी बैगन, अच्छा जी, चलो answer to this question will be गाजर। गाजर आपकी क्या होती है, मॉडिफाइड रूट है, रूपांतरित जड़ है, रूपांतरित जड़ है, ठीक है। तो ओखरा भिंडी है ये, ओखरा को हम क्या बोलते हैं, भिंडी बोलते हैं, इसमें बीज है, ये फल है। ब्रिंजल बैगन, इसमें बीज है, ये फल है। मैंगो, आम में तो बीज होता ही है, ये क्या है, फल है। तो ये सारे के सारे फल है, बाकी आपका गाजर फल नहीं है, गाजर आपकी क्या है, एक रूट है। तो D will be the right answer. Next thing is, इनमें से कौन सा कथन कीटभक्षी पौधों के बारे में सही नहीं है? अच्छा हाँ, सही नहीं है। पिचर पौधा आपका एक कीटभक्षी पौधा है, ठीक है, जो कि आपका मेघालय में पाया जाता है, जिसे हम घटपर्णी भी बोलते हैं। वीनस फ्लाई ट्रैप, ड्रोसेरा अन्य उदाहरण है कीटभक्षी पौधों के। कीटभक्षी पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं। कीटभक्षी पौधों को ऊर्जा कीटों से प्राप्त होती है। तो इनमें से कौन सा कथन गलत है?
सब बनाना में तो बीज नहीं होता, ठीक है बेटा। बनाना में दो तरह के, के बनाना आते हैं, ठीक है, नेचर में। एक सीडलेस बनाना आता है और कुछ बनाना में तुमने सेंटर में देखा होगा काले काले छोटे छोटे दाने, तो डिफ्यूज सीड रहते उसके, ठीक है। तो दो तरह के, के बनाना मिलते हैं, ठीक है। तो फलों की तीन कैटेगरी होती है, सत्य फल, असत्य फल, अनिषेचनीय फल, that is seedless fruit. Seedless fruit में तुम्हारा आ जाता बनाना, ठीक है, तुम्हारा ना वो अनानास, पाइनएप्पल। चलिए answer to this question will be D, D will be the right answer. कि कीटभक्षी पौधों को ऊर्जा जो मिलती है वो कीड़ों से मिलती है। अब इसे थोड़ा सा ऐसे समझ लो, देखो आप लोग घर में खाना बनाते हो, है ना, घर में खाना बनाते हो ना, खा पी लिया पेट भर गया, बट मन में अंदर से चुल्ल मचती है कि कुछ मीठा हो जाए, तो तुम जाके फ्रिज टटोलते हो कि आइसक्रीम धरी है तो वो चाट ले, गुलाब जामुन धरा है तो चाट ले, रबड़ी धरी है तो चाट ले, ठीक है। या फिर वो वो आता है ना डेयरी मिल्क सिल्क का एड, डेयरी मिल्क सिल्क का एड, उसमें आपने देखा होगा वो ऐसे ऐसे बहरी होती है तो सब चाट रहे होते हैं। तो तुमको बेसिकली तुमको बेसिकली जो एनर्जी मिली थी, एनर्जी कहाँ से मिली थी, ठीक है, तुमको बेसिकली एनर्जी मिली थी, एनर्जी कहाँ से मिली थी, जो तुमने खाया था उससे। चॉकलेट चाटने से तुम्हें एनर्जी नहीं मिली थी, वो तो अपने मन की संतुष्टि थी। ऐसे ही जो कीटभक्षी पौधे होते हैं वो एनर्जी कहाँ से लेते हैं, ऊर्जा कहाँ से, जितने भी पौधे हैं वो सारे के सारे परभक्षी पौधों को छोड़ के, परजीवी पौधों को छोड़ के सारे के सारे पौधे प्रकाश संश्लेषण से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, ठीक है। कीड़े तो वो इसलिए चाट रहे हैं क्योंकि हमारी जो धरती है वहां में नाइट्रोजन नहीं है, नाइट्रोजन की कमी के कारण हमें कीड़े चाटने पड़ रहे हैं। क्लियर है? हाँ, कीड़ों से नाइट्रोजन मिलता है। Very good very good very good very good. खाते हैं सर, चाटते नहीं। अरे एक ही बात है, खा लो चाट लो। ऐड नहीं देखा तुमने, किस मी क्लोज your eyes, तो वो चाट ही रहे होते। सर एक क्वेश्चन पूछो? बिल्कुल पूछो। चलो, तो answer to this question will be D. तो ऐसे ही सेम इंसेक्टिवोरस को एनर्जी कहां से मिल रही है, ठीक है, फोटोसिंथेसिस से। कौन से प्लांट को एनर्जी नहीं मिलती फोटोसिंथेसिस से? एक तो सेप्रोफाइटिक प्लांट, मृतोपजीवी पौधे, ये प्रकाश संश्लेषण नहीं कर सकते, इसलिए अपनी पूरी ऊर्जा मरे सड़ी चीजों से लेते। एक आपके टोटल पैरासाइट, पूर्ण परजीवी, इनके पास हरित लवण होता नहीं है, इनमें प्रकाश संश्लेषण नहीं चलता, तो ये अपना ऊर्जा दूसरी चीज से प्राप्त करते।
सर आज तो आप बात ही नहीं कर रहे। ओ माय जॉब, बात करो, क्या बात करूं बताओ कि करेले की हो गई सगाई, शकरकंद नाचन को चली आई। चलो नेक्स्ट थिंग इज, भारतीय विरासत में आपके जो 2021 का पेपर है उसमें एक पेंटिंग पूछी गई थी, ये मिनिएचर पेंटिंग 2021 वाले में। मिनिएचर पेंटिंग ये बेसिकली अच्छी खासी मिनिएचर पेंटिंग्स होती है और ये आपकी राजस्थान की पेंटिंग होती है, ये पूछा गया था। अब अगर मिनिएचर पेंटिंग से मेरे को वापस से क्वेश्चन बनाना हो तो मैं क्या क्वेश्चन बना सकता हूँ? भारतीय विरासत के लघु चित्रों का विकास कहाँ हुआ? बूंदी, किशनगढ़, गूलर, मेवाड़, सारी की सारी राजस्थान की जगह कहाँ हुआ था? सर जी प्लीज सारी पेंटिंग्स भी करवा देना, आज सब करवा देंगे, अपनी पेंटिंग भी छाप देंगे एक दिन, टेंशन मत लो। वेरी गुड, ठीक है। तो अगर आपसे कभी भी पेंटिंग्स के बारे में ज्यादातर क्वेश्चन आए राजस्थान से, जैसे कि बड़ी ठड़ी, ठीक है, आपकी मिनिएचर लघु पेंटिंग, ये सब आपकी किशनगढ़ शैली की पेंटिंग है, ठीक है। तो B will be the right answer, B इसका सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन, पृथ्वी का कोर, जो हमारी धरती है, ठीक है, ये धरती हम यहाँ, हम यहाँ रह रहे हैं, यहाँ, ठीक है, यहाँ रह रहे हैं, इसको हम बोलते हैं क्या, सतह। औंधे काय को नहीं गिर रहे हैं? क्योंकि ग्रेविटी ने हमको जकड़ रखा है। अगर ग्रेविटी नहीं होती तो औंधे पौंधे गिर के कहीं पहुंच जाते तो, ठीक है। फिर बीच में आता है क्या, मेंटल, ये आपका मध्य वर्ग है। और फिर सबसे अंदर में आता है आउटर कोर, बाहरी वर्ग, बाहरी गर्भ, और सबसे अंदर में आता है क्या, इनर कोर। इनर कोर आपका सॉलिड होता है, ठोस होता है, ये आपका तरल होता है, अंदरूनी गर्भ। तो ये आपका कोर जो है, ठीक है, किससे बना हुआ है? निकल तांबे से, निकल एलुमिना से, निकल लोहे से, निकल और मैग्नीशियम से। सर क्लास को कैसे परचेज करें? साहिल सिंह अभी बताता हूँ। सबसे पहले आप देख ले भाई, वरना तू पूरे टाइम यही करता रहेगा, क्लास कैसे परचेस करे, क्लास कैसे परचेस करे। एक मिनट देना, गूगल खोल ले भाई, अड्डा पे चले जा, अड्डा 24/7, ठीक है, इस पे क्लिक करना, थोड़ा नीचे जाना, या टीचिंग लिखा होगा, टीचिंग पे क्लिक कर लेना। जो भी आपका बैच चाहिए आपका टीचिंग में, ctet चाहिए, महापैक चाहिए, ठीक है, उसको क्लिक कर लेना, खोल लेना। या बाय नाउ का ऑप्शन आएगा, बाय नाउ का ऑप्शन आएगा, बाय नाउ पे क्लिक करे, ठीक है, या कूपन कोड लगा देना वाई सेवन नाइन फोर, तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा।
जो भी चाहिए आपको, ठीक है। आ जाओ वापस से क्वेश्चन पे। हाँ, तो हमारी पृथ्वी का जो कोर होता है, भूवर्ग होता है, बेसिकली किससे बना होता है? Paswan Neha, I am your old student, welcome. चलो तो पढ़ते हैं पृथ्वी के कोर के बारे में। पृथ्वी का कोर बेसिकली इसी से हमारी क्या बाहरी कोर आपका घूम रहा है, ओए ऐसे नहीं करेगा तू, बाहरी कोर, बाहरी कोर हमारा गोल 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 घूम रहा है, इसी के गोल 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 घूमने से आपकी पृथ्वी का बनता है नॉर्थ और साउथ पोल। इसलिए आपका जो कंपास है वो हमेशा नॉर्थ और साउथ की तरफ फेस करा रहता है। ये भी क्वेश्चन आपके CTET ने पूछा हुआ है, ठीक है। अंदर वाला कोर आपका ठोस है और ये ठोस जो है ये आपका निकल और लोहे से बना हुआ है, ठीक है, निकल और आयरन से बना हुआ है। C will be the right answer. एक चीज और, एक चीज और, ठीक है, एक चीज और याद रखना, सारी पेंटिंग कराऊंगा बेटा, टेंशन मत लो, ठीक है। अभी जो पहले पॉइंट बता रहा हूं वो फिर मेरे दिमाग से स्किप कर जाएगा। देखो दो तरीके से क्वेश्चन बनते हैं, मैं आपसे दो क्वेश्चन पूछ रहा हूं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हमारी पृथ्वी में, हमारी पृथ्वी में सबसे ज्यादा तत्व कौन सा मिलता है? ठीक है, फॉर इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट, ठीक है, which of the following element is found in most abundant amount in our earth? बताओ, हमारी पृथ्वी में सबसे ज्यादा मिलने वाला एलिमेंट तत्व कौन सा है? Answer will be very good, very good. जब बात करिए पृथ्वी की, I am not specifying any layer, ठीक है, I am talking about the whole earth, that is our planet earth, ठीक है। तो प्लैनेट अर्थ है, that means crust, सतह की भी बात हुई है, मेंटल मध्यवर्ग की भी बात हुई है और कोर गर्भ की भी बात हुई है। तो पूरी पृथ्वी में सबसे ज्यादा मिलने वाला जो एलिमेंट है, ठीक है, this element is आपका आयरन, ठीक है, this element is iron. अब क्वेश्चन होता है पृथ्वी की सतह में, सतह means I am talking about the crust, crust जो ऊपरी लेयर है, सबसे ज्यादा मिलने वाला तत्व कौन सा है? नाउ अब, अब मैंने क्या कर दिया, डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया। मैं पर्टिकुलर एक लेयर की बात कर रहा हूं कि हमारी अर्थ की क्रस्ट में, सतह में, जिसे हम भूपर्पटी भी बोलते हैं, उसमें सबसे ज्यादा तत्व कौन सा मिलता है? तत्व, तत्व, अभी भी क्या पूछ रहा हूं, तत्व। तब आंसर क्या हो जाएगा?
ठीक है, तत्व बोल रहे हैं बेटा, तो तत्व में आंसर हो जाएगा क्या? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन सबसे ज्यादा मिलता है क्योंकि ये सारे धातुओं के साथ अशुद्धियों के रूप में पाया जाता है। इन अशुद्धियों को हम ओर्स बोलते हैं, अयस्क बोलते हैं, जो कि आपका धातु उत्कर्षण में अलग करी जाती है, मेटलर्जी की प्रोसेस में अलग करी जाती है। ठीक है, अब यही क्वेश्चन पृथ्वी की सतह में सबसे ज्यादा धातु कौन सी है? नाउ अब स्पेसिफाई कर दिया मेटल, धातु कौन सा है सतह में, सतह में, तब आंसर क्या होगा? नाउ वेरी गुड, जब धातु की बात करी जाए तो मैंने स्पेसिफाई कर दिया भाई धातु चाहिए, तो ऑक्सीजन धातु नहीं होती, ऑक्सीजन आपकी अधातु होती है। तो क्रस्ट में सबसे ज्यादा देखने को मिलता है क्या? एल्यूमिनियम। अरे नाइट्रोजन, वायुमंडल नहीं पूछ रहा मेरे लाला, we are not considering over here atmosphere, we are considering over here the lithosphere. Crust की बात कर रहे हैं तो काय को वायुमंडल घुसेड़ दे रहा हो, कहीं को भी किधर भी मिला दो। क्लियर हुआ? देखो फिर से सुन लो, पृथ्वी में सबसे ज्यादा तत्व, तत्व या धातु कौन सी है? आयरन है। पृथ्वी में सबसे ज्यादा तत्व या धातु कौन सी है? आयरन है। पृथ्वी मतलब we are talking about the all layer of lithosphere. पृथ्वी की सतह सबसे ज्यादा मिलने वाला, सतह, सतह में मतलब क्रस्ट की बात करें, तत्व, तत्व या फिर अधातु, क्योंकि ऑक्सीजन क्या है आपकी एक अधातु है, ठीक है। और पृथ्वी की सतह में सबसे ज्यादा मिलने वाला जो धातु है वो आपका एल्यूमिनियम है। क्लियर है? Hello sir, good evening. Good evening. धातु और अधातु में क्या बोल रहे भाई, डिफरेंस बता दो। आंचल रानी, धातु वो होती है जहां से सर फोड़ा जाता है, ठीक है। आयरन की रोड पकड़ियो, कोई में मिला के दे दियो दे, तो जो पड़ेगी ना बहुत मजेदार पड़ेगी। हा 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 हा। ऑक्सीजन पकड़ के दिखाइयो, ऑक्सीजन पकड़ के दिखाइयो, ठीक है। अब तुम कहोगे सर कार्बन की रॉड ले आए तो, तो बेटा कार्बन की रॉड स्ट्रांग नहीं होती, ठीक है। ऐसे भी धातु होते हैं जो सॉलिड फॉर्म में मिलते हैं, कुछ धातु सॉलिड फॉर्म में रहते हैं जैसे कार्बन, कोयला। कोयला फेंक के मारेगी और लोहे की गेंद फेंक के मारेगी, ज्यादा दर्द काय में होगा? क्या मेरा कमेंट नहीं सो हो रहा है? बिल्कुल सो हो रहा है। धातु मम्मी की चप्पल नहीं बेटा, <laughs> पगला गई हो, मम्मी की चप्पल कब से धातु हो गई है? रबर की बनती है।
कि धातुओं की चप्पल पहन रहे हो तुम, वो ग्लैडिएटर हो, योद्धा वोद्धा हो क्या कहीं के, कि लोहे के बूट पहन के बख्तरबंद पहन के जा रही हो, साड़ी की जरूरत ही नहीं है फिर। चलो, which is the most suitable cash crop. देखो दो चीज पता लग रही है आपको इस क्वेश्चन से, एक तो ये कैश क्रॉप है, कैश क्रॉप मतलब नकदी फसल है, तुरंत पैसा मिलेगा इससे, ठीक है, फॉर ब्लैक सॉइल। और ये आपका बेसिकली ब्लैक सॉइल आपका किससे है, ठीक है, नकदी फसल कौन सी है, कपास, चाय, जूट या तिलहन। मारूंगी क्यों ये तो बताइए, कौन मारूंगी मतलब? अरे हम ये कह रहे हैं कि कोई लड़का अगर उसे छेड़ दे तो कोयला फेंक के मारेगी कि गेंद गेंद फेंक के मारेगी लोहे की, लगेगी काय में ज़्यादा। तो बेसिकली आपके जो सॉलिड्स होते हैं, मतलब मेटल्स जो होते हैं, उनका सॉलिड मास होता है, ठीक है, उनमें ड्यूरेबिलिटी ज़्यादा होती है, ताकत ज़्यादा होती है, हार्डनेस कठोरता ज़्यादा होती है। नॉन मेटल तो आधी से ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में पड़े हुए हैं, आधी से ज़्यादा गैस फॉर्म में पड़े हुए हैं। अब तू कह रहा मैं ऑक्सीजन फेंक के मार दूंगी तेरे सर में, वो क्या मार ले, वो ऐसी बुरी मारूंगी ऑक्सीजन फेंक के, अगर मार ले प्राणवायु है वो तो। और यही बोल ले मैं लोहा फेंक के मार दूंगी मुंह पे, या कि ए मार देगी मैं नहीं मार दूंगी वापस से। चलो तो वेरी गुड। तो कॉपर के मतलब सॉरी ब्लैक सॉइल, काली कपासी मृदा भी बोली जाती है ब्लैक सॉइल, ठीक है, और ये आपका कॉटन के लिए अच्छी है। कॉटन कौन से ऑप्शन में आ रहा है? Option number D, A will be the right answer. Plus cotton को उगाने के लिए कैसी कंडीशन चाहिए? गर्म कंडीशन कर चाहिए, गर्म जलवायु चाहिए। तो आपके भारत में सबसे ज़्यादा कॉटन गुजरात, महाराष्ट्र बेल्ट में उगाई जाती है और मध्य प्रदेश में भी, ठीक है। तो answer to this question will be D will be the right answer. चलिए नेक्स्ट थिंग is, निम्नलिखित में से कौन सा मार्शल आर्ट नृत्य है? मयूरभंज के छऊ नृत्य, कथकली, पंजाब का भांगड़ा या मेघालय का बांस नृत्य?
मैं तीनों डांस कर।
बताओ। डी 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 डी, हमारे घर भी कॉटन का पेड़ है, अच्छी बात है ये तो। चलिए देखो, आज एक काम करना सभी लोग, जो लोग डी लगा रहे हैं ना, वो एक मूवी का एक सॉन्ग है सत्ते पे सत्ता, ठीक है, उसमें एक गाना है मौसम मस्ताना रास्ता अनजाना, तो काफ़ी सारी लड़कियां बीच किनारे ऐसे डंडा पकड़ के ऐसे ऐसे मार रही होती है और दो तीन लड़कियां उसमें से मौसम मस्ताना रास्ता अनजाना ऐसे करके नच रही होती है। तो सेम डांस मिजोरम में किया जाता है, उसको हम बोलते हैं क्या, चिराव।
तो अच्छा, मेघालय का बांस नृत्य मेघालय का नहीं होता, ठीक है, मिजोरम का होता है, मेघालय लिख दिया है, मिजोरम का होता है, ठीक है, उस जिसे हम बांस नृत्य या फिर चिराब बोलते हैं, है ना। पंजाब का भांगड़ा मार्शल आर्ट तो नहीं है, तुम लोगों ने कई बार शादी में किया होगा, ठीक है। एक तो शादी में वो गाना चलता है ना, इश्क तेरा तड़पा पे, आता वाता तो कुछ है नहीं उसको समझ में, तारे गिन गिन याद से तेरी मैं ताजा करा तनु, रोक न पावा अखिया विच कंबदिया बरसाता नु। और जैसे ही वो वाला सीन आता ओ हो हो, तो तुम लोगों को अलग आत्मा आ जाती है, ओ हो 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 ओ हो हो हो, तो that is bhangra, ठीक है। Kathakali is a classical dance, वो अगर तुमने सीख पाए होगे तो कर पाओगे। मयूरभंज का छऊ, ठीक है, छऊ आपके तीन स्टेट में किया जाता है, ओडिशा में, वेस्ट बंगाल में और झारखंड में। तो वहां का मार्शल आर्ट टाइप का डांस है ये छऊ, ठीक है। तो A will be the right answer, A इसका सही जवाब है, क्लियर है, ठीक है। तो A will be the right answer. चलो एक चीज और याद रखिएगा छऊ के बारे में, हो सकता है इसे हम नाइन्थ क्लासिकल डांस बनाएं भारत का। अभी भारत में टोटल आठ क्लासिकल डांस है, शास्त्रीय नृत्य है। नवा शास्त्रीय नृत्य जो बनेगा वो आपका बनेगा कौन सा, छऊ, क्योंकि छऊ को अभी हम सेमी क्लासिकल बोलते हैं, अर्ध शास्त्रीय बोलते हैं, अर्ध शास्त्रीय। तो कोई अगर आपसे पूछ ले अर्ध शास्त्रीय नृत्य कौन सा है भारत का, या फिर भारत का बनने वाला जो नवा क्लासिक, सॉरी जो नवा क्लासिकल नृत्य होगा वो कौन सा होगा, तो आप बताओगे क्या, छऊ। नेक्स्ट थिंग is CPCB का मतलब क्या होता है? नियंत्रण प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, केंद्रीय प्रदूषण केंद्रीय बोर्ड, प्रदूषण नियंत्रण केंद्रीय बोर्ड या फिर केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board. I am correct, I am from Jharkhand. Anaisa Singh, ठीक है, it is not only present in Jharkhand, it is also present in Odisha as well as West Bengal. In 2021 there was a question asked कि Chhau belongs to which state. In the option there is neither Jharkhand nor West Bengal or Orissa. So due to the close proximity of Jharkhand and Chhattisgarh, the CTET have decided the right answer is Chhattisgarh. ठीक है, तो 2021 में एक क्वेश्चन आया था छऊ डांस कहाँ का है, ठीक है, वहाँ ऑप्शन में ना ही झारखंड था, ना ही आपका बेसिकली उड़ीसा था, ना ही आपका क्या बोलते थे पश्चिम बंगाल था। तो छत्तीसगढ़ झारखंड का थोड़े से पास में, इसलिए ctet ने छत्तीसगढ़ का आंसर लगा दिया। हालांकि छत्तीसगढ़ के लोक डांस अलग होते हैं, वहाँ पे सरोल, सैला, ठीक है, ये सब के टीए किए जाते हैं। Very good. Answer to this question will be CPCB stand for Central Pollution Control Board. ठीक है, इसकी स्थापना 1974 में जल प्रदूषण अधिनियम के तहत की गई थी।
इसकी स्थापना 1974 में वाटर पॉल्यूशन एक्ट के थ्रू करी गई थी। ठीक है, तो D will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित में से रामसर कन्वेंशन, ठीक है, आपकी वेटलैंड्स, आर्द्र भूमि, आर्द्र भूमि ऐसी जगह होती है जहां जमीन और पानी दोनों आके मिलता है, उसको हम बेसिकली आर्द्र भूमि बोलते हैं। मतलब थोड़ा पार्ट जमीन हो, दलदली एरिया हो, उसको हम आर्द्र भूमि बोलते हैं। ठीक है, तो भौगोलिक स्थानों से मिला है। तो हर 2 फरवरी को हम रामसर दिवस मनाते हैं। भारत में टोटल 75 रामसर साइट है, जिसमें सबसे ज़्यादा 14 तमिलनाडु में है और आपकी 10 उत्तर प्रदेश में। ठीक है, पहले उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा थी, फिर तमिलनाडु ने बाजी मार ली। तो निम्नलिखित में से रामसर कन्वेंशन वेटलैंड्स को भौगोलिक स्थानों से चुनिए। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में, लोकटक झील उड़ीसा में, अष्टमुडी केरल में, चिल्का झील मणिपुर में। बताइए कौन सा सही हो? सर जी 16 का सी होगा ना, आपने एक बार तो बताया था सी कौन सा है, हैं? पंजाब का भांगड़ा? अरे जत्था डांस है वो, भांगड़ा नहीं बताए थे, जत्था बताए थे, जत्था। जत्था में वो तुमने देखा होगा कुछ अलग सी नीली ड्रेस पहने जो पंजाबी लोग होते हैं, ठीक है, वो अलग से नीली ड्रेस पहनते, वो मार्शल आर्ट परफॉर्म करते। भांगड़ा नहीं होता वो, गिद्दा विद्दा भांगड़ा इन सब में मार्शल आर्ट थोड़ी है कि उठा के लड़की के साथ करते करते हैया चाचा क्या लात क्यों मार रहा है, मार्शल आर्ट। चलो तो देखो केवलादेव मिला हुआ है राजस्थान से, ठीक है। लोकटक कहाँ का है? मणिपुर का है। अष्टमुड़ी केरल का है, मिला हुआ है। चिल्का कहाँ का है? उड़ीसा का है, ठीक है। तो मैच क्या जाएगा सही? ए मतलब first fourth, A D C B, A D C B, A D C B, C will be the right answer. Sir तुम्हारी क्लास कितने बजे चलती है? हमारी क्लास एक तो सुबह चलती है, ठीक है, 11 बजे, और एक अभी चल रही है। चलिए तो A D C B. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सी पृथक्करण तकनीक 2021 और 2022 के कईयों शिफ्टों में, ये एक्चुअली में जो चैप्टर है ये सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस है, इस चैप्टर का नाम है सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस, पदार्थों का, पदार्थों का अलगाव या पृथक्करण, पृथक्करण ये चैप्टर आपको सिक्स्थ क्लास की साइंस की बुक और नाइन्थ क्लास की साइंस की बुक में देखने को मिलेगा। तो कईयों शिफ्ट में, ठीक है, 2021-22 में इनसे क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी पृथक्करण तकनीक अस्थिरता में अंतर पर निर्भर करता है, ठीक है। Which of the following separation technique is dependent on difference in volatility, या फिर वॉलेटिलिटी को अस्थिरता की जगह प्रज्वलनता लिख लो, अस्थिरता नहीं होगा यहां पे, प्रज्वलनता में अंतर पर निर्भर करता। आसवन क्रिस्टलीकरण, चुंबकीय पृथक्करण या भिन्नात्मक क्रिस्टलीकरण। Is this, this CTET class is enough for CTET? Shweta, you have to attend the class of 11 PM, sorry 11 AM to. Chapter से ईवीएस कराए अरविंद दुबे करवाएंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। मेक श्योर पहले आप वो तो हो जाओ रेगुलर। छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया, क्या बात है, हमरा की मत बुझिया ऊ का बुझला तू। मैग्नेटिक सेपरेशन, अरे कोई चीज वॉलेटाइल है, वॉलेटाइल मतलब आग लग जाएगी और तुरंत आग पकड़ लेगी, तो तुम का उसे चुंबक से खींचोगे, हैं? कहीं घर में आग लग रही हो किसी के घर में, तुम का दौड़ के जाओगे चुंबक लेके जाओगे, आग खींच लेंगे हम चुंबक से? थोड़ा सा तो लॉजिक लगाओ। सब पेडागोजी कब होगा? पेडागोजी और जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो चुके हैं वो आपके सुबह 11 बजे की क्लासेस में चला करेंगे। शाम की क्लासेस में वो सारे क्वेश्चन करवाया करूंगा जिनके आने की पॉसिबिलिटीज है, जिनके आने की पॉसिबिलिटीज है, मतलब आपके स-, कुछ शिफ्टों में साइंस के क्वेश्चन देखे गए हैं, कुछ शिफ्टों में आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन देखे गए और कुछ में ज्योग्राफी बेस्ड देखे गए। तो शाम वाली क्लास, ठीक है, 10% ईवीएस के लिए, ठीक है, मतलब मैं कह रहा हूं इस बार ऑफलाइन हो रहा है। ऑफलाइन में तुम्हारा मैं गारंटी ले रहा हूं 90% एनसीईआरटी से आएगा, बट ऑफलाइन में 2019 की बात करोगे तो कभी भी 2019 में एनसीईआरटी से पूछा ही नहीं। तो 10% में ये वाली जो 10% है इसके लिए मैं शाम की क्लास ले रहा हूँ, अदरवाइज तो सुबह 11 बजे वाली क्लास आपके लिए इनफ है। तो अगर आपको लगता है कि आपकी किस्मत बेकार है, बहुत सारे लोगों के, के किस्मत बेकार होती है, ठीक है, गाना सुना होगा ना, हाथ की रेखा इसे रुलाए, किसी रबड़ से मिट ना पाए, सच पनौती, तो एक नंबर से रुक गया, दो नंबर से रुक गया, बहुत सारी बार। तो हो सकता है आपकी शिफ्ट में भी आउट ऑफ एनसीईआरटी पूछ लिया जाए, तो आउट ऑफ एनसीईआरटी के लिए ये वाली क्लास चलाई गई है। चलिए, very good, answer to this question will be A.
डिस्टिलेशन एक ऐसी प्रक्रिया होती है, ये सिक्स्थ और नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी में है पूरा सेपरेशन ऑफ सब्सटेंस चैप्टर, जिसमें आप एक पदार्थ जो कि प्रज्वलनशील होता है या ज्वलनशील होता है, ठीक है, उसको आप अलग करते हैं किससे, ठीक है, एक ऐसे पदार्थ से जो आपका अप्रज्वल, अ, मतलब अप्रज्वलनशील होता है, जो जल नहीं सकता। तो कोई ऐसी चीज को जहां पे आप प्रज्वलनशील मतलब वॉलेटिलिटी में डिफरेंस है, ठीक है, जैसे आपका पानी नहीं जलेगा बट पेट्रोल जलेगा, ये अगर मिक्स हो गए हो तो मैं इसको डिस्टिलेशन की प्रक्रिया से क्या कर सकता हूं, अलग कर सकता हूं। A will be the right answer, A will be the right answer. Clear है? चलो नेक्स्ट थिंग इज अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, राष्ट्रीय लुप्त प्र-, लुप्त प्राय प्रजाति दिवस कब मनाया जाता है? 5 अप्रैल, 21 मई, 5 मार्च या फिर 1 मई। सर आप बीपीएससी 1 टू 5 का साइंस नहीं पढ़ाते? आए हाय, सारी चीज हमसे ही पढ़ोगे। जय छत्तीसगढ़, क्या बात है। चलिए वेरी गुड, ठीक है। तो when is national endangered species day is observe, ठीक है, नेशनल एंडेंजर्ड राष्ट्रीय लुप्तप्राय प्रजाति दिवस मनाया जाता है आपका कब? 21 मई के। ठीक 21 मई के बाद आती है क्या? 22 मई, और 22 मई को हम मनाते हैं जैव विविधता दिवस, जैव विविधता दिवस, ठीक है। तो 19 का answer will be B. Next question is, अगला प्रश्न है आपका, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आपका पूछा गया है 2022 में, ठीक है। मिट्टी और पानी को अलग करने के लिए निम्नलिखित में से किस तकनीक का सबसे अच्छा उपयोग किया जाएगा? छानने की विधि को, ठीक है, आंशिक आसवन को, ठीक है, निष्पा, अ, निस्तारण को, या क्रोमेटोग्राफी को। तो अगर आपको मिट्टी अलग करनी है किससे, पानी से, तो कौन सी विधि का उपयोग करें? बीपीएससी में बायोलॉजी ही पढ़ा दो आप। सर वॉइस नहीं आ रही, रिफ्रेश कर लो बेटा। बी फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन, बेटा फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कभी भी करना हो, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कभी भी करना हो, ये हमेशा पेट्रोलियम प्रोडक्ट का करना। अगर आपको पेट्रोल के अलग-अलग प्रोडक्ट बनाने हैं तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करोगे, प्रवासी आस्व-, अ, आसवन या फिर आंशिक आसवन करोगे, ठीक है। फिल्ट्रेशन, किसी भी चीज़ को फिल्टर कर सकते हो आप फिल्टर पेपर के थ्रू।
मिट्टी अलग कर लो, ठीक है, उसमें से मैग्नेट मतलब वो हटा लो। जैसे कि आप आटा वगैरह को क्या करते हो, आटे में से कचरा वगैरह हटाते हो, भूसी अलग हो जाती है, ऊपर नीचे आटा छन के आ जाता है, वो फिल्ट्रेशन है। तो पानी में से अगर मिट्टी हटानी है तो सिंपल सा क्या करो, डिकेंटेशन करो, एक ग्लास लो, पानी डाल लो, ठीक है। अब मिट्टी जो रहती है भारी होती है, नीचे बैठ जाती है, इसको आराम से धीरे धीरे हल्के हाथों से डाल दो, पानी इधर गिर जाएगा, मिट्टी इधर रह जाएगी, इसको हम बोलते हैं निस्तारण। C will be the right answer, C इसका सही जवाब। चलिए नेक्स्ट थिंग is, यह एक अघुलनशील ठोस को तरल से अलग करने की सरल विधि है, ठीक है। तो this is a simple method of separating insoluble solid from a liquid. तो सिंपल सी बात है, अभी आपको एक एग्जांपल दिया था, मिट्टी है, ठीक है, पानी है, डाल दिया, ठीक है, मिट्टी पानी में घुलेगी नहीं, चौक पानी में घुलेगी नहीं, नीचे बैठ जाएगी। धीरे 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 पानी को डालते रहो, ठीक है, इधर में आपका चौक रह जाएगी, मिट्टी रह जाएगी, पानी अलग हो जाएगा। क्या टेक्निक है? Decantation, B, B will be the right answer. चलो नेक्स्ट थिंग इज, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा जनसंचार का, सॉरी, कौन सा संचार का सबसे धीमा साधन है? Which of the following is the slowest means of communication. ये भी आपका 2022 में पूछा गया, क्योंकि आपका थर्ड क्लास एनसीईआरटी में एक चैप्टर है हेयर कम्स अ लेटर, ठीक है, चिट्ठी आई है। घुटना है सर, कितने क्वेश्चन है अब, ठीक है, 50, आटा गूंथना है, अच्छा चलिए वेरी गुड। तो post card is the slowest, post card is the slowest means of communication, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट थिंग इज आपका क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावी हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में, 2000 में, 2003 में, 2005 में। 2021 में आपका क्योटो प्रोटोकॉल से रिलेटेड आया था कि किससे संबंधित है, ये आपका हरित गृह प्रवाह या फिर ग्लोबल वार्मिंग से संबंधित है, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल को कोप थ्री या फिर आप, ठीक है, रियो प्लस पाँच के नाम से भी जानते हो। ये आपका 1997 में इस पे हस्ताक्षर हुए थे, ठीक है, 1997 में इसमें हस्ताक्षर हुए थे, ठीक है, 1997 उन्नीस सौ सत्तावन में इसमें हस्ताक्षर हुए थे, बट प्रभावी आपका इफेक्टिव हुआ ये कब, 2005 से, ठीक है। तो D will be the right answer. तो उन्नीस सौ सत्तावन में इस पे हस्ताक्षर हुए थे, उन्नीस सौ सत्तावन में इस पे हस्ताक्षर हुए थे, बट प्रभावी हुआ था ये कब, 2005 पे, ठीक है। तो answer to this question will be D. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य अरुणाचल प्रदेश का एक नृत्य रूप है? पोपिर, चिराव, लेजिम या फिर मैका? सर हाँ जी, मैं रोटी बनाते हुए आपकी क्लास देख रही हूँ, क्या बात है। ठीक है, तो निम्नलिखित में से कौन सा अरुणाचल प्रदेश का एक नृत्य रूप है? पोपिर, चिराव, लेजिम, मैका। आज पहली क्लास है, तीस ही क्वेश्चन रखेंगे, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लोड नहीं दे रहा, बट धीरे धीरे इस वाली क्लास का टाइमिंग चेंज, टाइमिंग बढ़ाते जाएंगे, क्योंकि इसी रात वाली क्लास में मैं आपको, ठीक है, एक टाइम के बाद थ्योरी वगैरह डिस्कस कराना चालू करूंगा। ठीक है, अभी पहले मैं आपका माइंड सेट कर रहा हूँ कि कैसे कैसे टाइप के क्वेश्चन बनाए जाते हैं, नए और पुराने। और अगर आपको नॉर्मल प्रैक्टिस करनी हो तो सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास में जुड़ सकते हैं। ठीक है, very good. Answer to this question will be Popir. ठीक है, पोपिर आपका अरुणाचल प्रदेश का डांस है। चिराव आपका बेसिकली वही बैम्बू डांस है जो मैंने अभी बताया था, मौसम मस्ताना, रास्ता अनजाना, मिजोरम का। लेजिम आपका आंध्र प्रदेश का डांस है। मैका कोई डांस का नाम नहीं है, मैका ऐसे ही नाम रख दिया। ठीक है, तो A will be the right answer, A इसका सही जवाब। ठीक है, नेक्स्ट थिंग is Thangta एक मार्शल आर्ट फॉर्म है, भारत के किस राज्य से जुड़ा हुआ? मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर या त्रिपुरा? सर मेरे मैसेज से आपको कोई एलर्जी है क्या सर जी? अफसीन चौधरी मैंने देखा नहीं, बताओ क्या होगा सर। तो सेल्फ स्टडी कब करेंगे? हम्म, सीडीपी की क्लास कब चलती है? सीडीपी की क्लास रात में दस बजे चलती है। वेरी गुड अमित दीक्षित, क्या बात है। ठीक है, तो मणिपुर का बेसिकली मार्शल आर्ट फॉर्म है, ठीक है, थांगटा, जिसे मेल परफॉर्म करते। C will be the right answer. Thangta, Rengma, Jatha, ठीक है, ये सारे आपके मार्शल आर्ट फॉर्म के डांस है। किस राज्य को लाल नदी की भूमि भी कहा जाता है? ठीक है, किस राज्य को लाल नदी की भूमि भी कहा जाता है? Which state is called as the land of red river? Sikkim, Assam, Mizoram, Manipur. ठीक है, किस राज्य को लाल नदी की भूमि कहा जाता है? सिक्किम, असम, मिजोरम या फिर Manipur. Very good, answer to this question will be Assam. ठीक है, असम। ठीक है, आपकी एक नदी है जिसका नाम क्या है? ब्रह्मपुत्र। ठीक है, इसके अलग अलग जगह अलग अलग नाम है। ठीक है, जब आपका तिब्बत से निकलती है तो तिब्बत में आप इसे यारलुंग सांगपो के नाम से जानते हो, और आपका असम में इसे लोहित, लोहित न, लोहित नदी बोला जाता है या फिर लोहित नदी बोला जाता है, ठीक है। तो लोहित, लोहित मतलब लहू जैसे रंग की, इसलिए ना इसको असम को हम लैंड ऑफ रेड रिवर बोलते हैं। जब ये आपकी अरुणाचल में होती है तो अरुणाचल में आप इसको, ठीक है, दिहांग या फिर सियांग के नाम से जानते हैं। और फिर जब ये बांग्लादेश में एंटर करती है तो किस नाम से जानता है, कमेंट करें। बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं आपका ब्रह्मपुत्र को, ठीक है, गंगा के नाम से जानते हैं, यमुना के नाम से जानते हैं, पद्मा के नाम से जानते हैं, जमुना के नाम से जानते हैं, किस नाम से जानते हैं। चलिए, अभी हाल फिलहाल में भारत में एक सम्मेलन होने जा रहा है जिसको हम बोलते हैं लल्ला सिंह सर नमस्ते नमस्ते, ठीक है। अभी हाल फिलहाल में मेघना के नाम से जानते हैं, नहीं बेटा कुछ भी, मेघना, वेरी गुड, तो पद्मा के नाम से जानते हैं, ठीक है, पद्मा के नाम से जानते हैं। तो अभी हाल फिलहाल में एक शिखर सम्मेलन होने जा रहा है भारत में, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन, ठीक है, जिसका एक थीम दिया गया है, आपने सभी ने देखा होगा जहां जहां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का थी वो मतलब पोस्टर दिया गया, वहां पे लिखा हुआ है वासुदेव कुटुंबकम, ठीक है। तो इस वासुदेव कुटुंबकम का मतलब क्या है, ठीक है, दुनिया हमारे हाथ में, हम एक है, हमारी पृथ्वी को बचाए, या आ, दुनिया एक दुनिया है, वी आर वन, नहीं, answer to this question will be the world is one world. तो very good, D will be the right answer. तो उत्तर प्रदेश के कुछ पड़ोसी राज्य वाले विकल्प का चयन करें, राजस्थान, हरियाणा, तमिलनाडु, कर्नाटक, दिल्ली, मध्य प्रदेश, बिहार, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटक, दिल्ली, गोवा, इनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो हमारा जो यूपी है, उत्तर प्रदेश, ठीक है, जितने भी आपके स्टेट्स हैं सभी स्टेट्स में सबसे ज्यादा राज्यों से सीमा साझा करता है। टोटल आपका नौ राज्यों से सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश, ठीक है। वी आर फैमिली नहीं, the world is one world, ठीक है, जो आपका पूरा विश्व है वो एक ही विश्व है, ठीक है। तो इनमें से कौन से से देखो इसमें लॉजिक लगाना है, कर्नाटक से तो नहीं करेगा, गलत हो जाएगा, ठीक है, गोवा से भी नहीं करेगा, ठीक है, अगर गोवा से कर रहा होता तो सारे गोवा पे यूपी वाले बैठे खैनी रगड़ रहे होते, का भैया हाँ का पहन के घूम रहे हो, देख रहा है विनोद, ये कैसे गोवा में ये बीच के किनारे खुले में दारू पी रहे हैं, हमारे शहर में तो पुलिस लठ मार देती है। ठीक है, तो यहाँ पॉसिबल नहीं है नो। तो पॉसिबल क्या है? मध्य प्रदेश से कर रहा है, बिहार से कर रहा है, हरियाणा से कर रहा है, राजस्थान से कर रहा है, दिल्ली से कर रहा है, आपका एमपी से कर रहा है, उत्तराखंड से कर रहा है। ठीक है, तो B will be the right answer. तो सबसे ज्यादा आपका राज्यों से सीमा साझा करता है उत्तर प्रदेश। अगर ऑप्शन में उत्तर प्रदेश ना मिले फिर असम आपका सात राज्यों से सीमा साझा करता है। ठीक है, चल रही है, तो B will be the right answer. Third last question, Bharat सरकार द्वारा जल वर्ष घोषित किया गया वर्ष है 2010, 5, 6, 7, ये आपका 2021 CTET में पूछा गया था। ब्रह्मपुत्र इज जमुना, हाँ ब्रह्मपुत्र इज जमुना, क्यों क्या हो गया? चलिए very good, answer to this question will be, देखिए जब भी अंतर्राष्ट्रीय जल वर्ष आए दो वर्ष याद रखें, एक तो वर्ष 2003, एक आपका वर्ष 2007। ठीक है, इन दोनों वर्षों को आपका भारत सरकार ने जल वर्ष घोषित किया। तो ऑप्शन में 2003 तो है नहीं, बचा कौन सा आपका 2007। D will be the right answer. तो 2003 और 2007 को आपका अंतर्राष्ट्रीय जल वर्ष घोषित किया गया था। चलिए नेक्स्ट थिंग is, ठीक है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, उस शब्द का नाम बताइए जिसका उपयोग मिट्टी में मौजूद पानी के लिए किया जाता है, जिसका उपयोग पौधों द्वारा किया जाता है। चसाड़, ह्यूमस, गुरुत्वीय जल, केशिका पानी। Name the term which is use for the water present in the soil that can be utilise by the plant. अब देखिए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, आपको एनवायरनमेंट बेस पे देना, बायोलॉजी बेस पे नहीं देना। बायोलॉजी बेस पे इसका आंसर बदल जाता है, एनवायरनमेंट बेस पे इसका आंसर बदल जाता है। हतेश बायोलॉजी अगर दोनों दिया हो तो, तो सबसे पहला 2003 था, ठीक है, पहला अंतर्राष्ट्रीय जल वर्ष लगाएंगे, ठीक है, और सबसे नया 2007 था। चलो देखो अब समझो मैंने क्या बोला था, इसका क्वेश्चन का आंसर आपको एनवायरनमेंट बेस पे देना है, बायोलॉजी बेस पे मत देना। बायोलॉजी बेस पे इसका आंसर बदल जाता है। अभी हम ईवीएस पढ़ रहे हैं तो हम एनवायरनमेंट बेस पे देंगे। देखिए हमारी जो मिट्टी है, हमारी ये जो मिट्टी है, इसमें कई सत प्रकार के पानी होते हैं, सात अलग अलग प्रकार के पानी होते हैं, तो सात तरीके के पानी, ठीक है। तो इन सातों पानी को मिला के, इन सातों पानियों को मिला के एनवायरनमेंट में बोला जाता है होलार्ड, होलार्ड।
ठीक है, सातों पानियों को मिला के हम क्या बोलते हैं, होलार्ड बोलते हैं। ठीक है, होल का मतलब सभी, तो सभी पानियों को मिला के हम क्या बोलते हैं, होलार्ड। इनमें से केवल एक पानी ऐसा है जो कि मिट्टी पे, मिट्टी से हमारे पौधे ले पाते। तो इनमें से केवल एक पानी ऐसा है जो मिट्टी से पौधे ले पाते, तो इस एक को ही क्या कर पाते, सक कर पाते, चूस पाते। तो जिस पानी को चूस पा रहा है उसका नाम रख दिया चेसार्ड। ठीक है, तो चूस रहे किसे, चेसार्ड को। बाकी के जो छह पानी है वो हमारी मिट्टी से नहीं चूसे जा रहे प्लांट से, तो इसको इसने प्लांट ने क्या कर दिया, एक तरफ कर दिया, तो इस पानी को बुलाते हैं क्या, एकार्ड। ठीक है, तो चेसार्ड एकार्ड मिलके बनता है क्या, होलार्ड। ठीक है, तो वो आपसे पूछ रहा है उस शब्द का नाम बताइए जिसका उपयोग मिट्टी में मौजूद पानी के लिए किया जाता है, जो कि उपयोग पौधों द्वारा किया जाता है। एनवायरमेंट के हिसाब से बताना है हमें, तो चिसार्ड होता है, क्रिसार्ड नहीं। ठीक है, चिसार्ड। ठीक है, अब अगर यही बायोलॉजी का होता तो बायोलॉजी में इसे हम क्या बोलते, केशिकाएं पानी। बायोलॉजी में it is said to be as capillary water. ठीक है, बट एनवायरमेंट के हिसाब से हम इसे बोलते चिजार्ड। हाँ, सारे पानियों को मिला के हम बोलते होलार्ड। जो पानी सक कर पा रहे plant with the help of their roots, अपनी जड़ के द्वारा, वो चुसार्ड, मतलब चूस रहे तो चुसार्ड, चिसार्ड। ठीक है, और जो नहीं कर पा रहे वो एक तरफ कर दीजिए एकार्ड, एकार्ड। क्लियर है? चलो लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, फिर आपका कल सुबह ग्यारह बजे होगी और शाम को इसी टाइम पे भी होगी। इस टाइम पे हम basically science, GK, art and culture, इन सब से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। सुबह में हम पीवाईक्यू और आपका क्या बोलते हैं उसमें भी थोड़ा बहुत आर्ट एंड कल्चर रखते हो, और आपका बेसिकली क्या करते हैं पेडागोजी के क्वेश्चन करते हैं ग्यारह बजे। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन हार्मोन अग्रदूत के रूप में कार्य करता है? Vitamin C, vitamin A, vitamin K, vitamin D. Chizard plus Icard equal to Holard, very good. तो कौन सा ऐसा विटामिन है जो कि आपका बेसिकली किसकी तरह काम करता है? हार्मोन की तरह काम करता है। Very good, vitamin A, vitamin A, vitamin. चलो very good, very good, very good, very good, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Answer to this question will be D. एकमात्र ऐसा विटामिन जिसे हम हार्मोनल विटामिन बोलते हैं, जिसे हम हार्मोनल विटामिन बोलते हैं, वो है आपका विटामिन डी, ठीक है। हमारी बॉडी में एक हार्मोन है पैराथॉर्मोन, ठीक है, जो हमारी परावटु ग्रंथि पैराथायरॉयड ग्लैंड रिलीज करती है। उसका काम होता है हमारी बॉडी के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस के लेवल को मेंटेन करना। सेम वही काम आपका विटामिन डी भी करता है कि हमारी बॉडी के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस के लेवल को मेंटेन करता है ताकि आपकी हड्डियां और दांतों को मजबूत बनाया जा सके। इसलिए इस विटामिन डी को हम हार्मोनल विटामिन बोलते हैं। क्लियर है? क्लियर है? चलो तो मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे और शाम को आपका सेम सात बजे, ठीक है, ईवीएस की आपकी बेहतरीन क्लास है इसमें, ठीक है। तो जो लोग नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है, और ठीक है रोज सुबह ग्यारह बजे अगर आपके पास टाइम हो तो, नहीं हो तो आप रिकॉर्डेड देख लिया करिए। शाम के सात बजे अगर आप इस टाइम फ्री हो तो जुड़ जाया करिए, ठीक है। सर आप संत है क्या? हाँ, हमको सत्य का ज्ञान हो गया, सत्य का ज्ञान तुम्हें भी दे, ठीक है, तुम्हें भी दे, बोलो बताओ, सत्य का ज्ञान चाहिए तुम लोगों को, सारी दुनिया की सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी तुम्हारी। बोलो किस किस को चाहिए सत्य का ज्ञान? आज तुम्हारी दुनिया की सारी प्रॉब्लम मिटा दूं, आओ। एसएसटी की क्लास बेटा एक चार बजे होती है, एक छः बजे होती है। चार बजे ज्योग्राफी, छः बजे आपकी हिस्ट्री पॉलिटी की। मुझे चाहिए सर। चलो तो कितने लोग हैं जिनकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, ठीक है, कितने लोग हैं जिनकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, हाथ खड़ा करें, मतलब यस बोले, यस मेरी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है। अरविंद दुबे अभी डाल दूंगा, अभी मिल जाएगा। चलो यस, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि हमारी लाइफ में बहुत दिक्कतें चल रही है, जीवन परेशानियों से भरा हुआ है, क्या बताएं, लड़की नहीं मिल रही, नौकरी नहीं मिल रही, घर वाले गाली अलग दिए जा रहे हैं। Yes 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 yes. कितने लोग बोल रहे हैं मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे कोई है क्या? एसएसटी में मुगल साम्राज्य को हटा दिया, मुगल साम्राज्य पूरा नहीं हटाया है। जो चीज़ आपकी नाइन्थ क्लास में है वही चीज़ आपकी रिपीट होके इलेवेंथ क्लास में आया है, तो वो वाले पार्ट को हटा दिया गया है, पूरा मुगल साम्राज्य नहीं हटाया। ऐसा थोड़ी है कि मुगल साम्राज्य हटा देंगे।
कोई ऐसा जिसको लाइफ में प्रॉब्लम नहीं है? बहुत सारे ऐसे भी लोग होते हैं भाई, चिल करके जी रहे हैं कि भाई दोनों के ओपिनियन रखते हैं, है ना। ठीक है, अब बताओ, क्या एक क्वेश्चन पूछूंगा, ठीक है, क्या आपके पास आपकी लाइफ की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है? क्या आपके पास अपनी लाइफ की प्रॉब्लम का जो भी चल रही है उसका सॉल्यूशन है, हाँ या ना? Sir, explain deeply what is problem when we are going through some consequences in which we are not satisfied with our results. ठीक है, these condition in our life is said to be as the problem. ठीक है, बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भैया हमारे पास तो सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है, और कुछ ऐसे भी लोग बोल रहे हैं कि भैया हमारे पास तो सॉल्यूशन है। तो देखो, मैंने आपसे एक सिंपल सा क्वेश्चन किया कि क्या आपकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम चल रही है? कुछ लोग बोल रहे हैं हाँ, कुछ वो लोग बोल रहे हैं नहीं। ठीक है, इसको जोड़ दो। ठीक है, फिर मैंने एक सिंपल सा क्वेश्चन किया कि क्या आपके पास सॉल्यूशन है उस प्रॉब्लम का? कुछ लोगों ने बोला नहीं है, अच्छा सॉरी, कुछ लोगों ने बोला नहीं है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, ठीक है, कुछ लोग बोल रहे हैं। तो सारी सारे सारे जितना भी अभी तक मैंने आपसे पूछा उसका अल्टीमेटली एक ही सॉल्यूशन है, वाई वरी, फिर किस बात की चिंता है? देखो, अगर तुम्हारी लाइफ में प्रॉब्लम है और तुम्हारे पास सॉल्यूशन भी है उसका, तो फिर चिंता किस बात की कर रहे हो? तुम उसे सॉल्व कर ही लोगे, टाइम आएगा तुम उसे सॉल्व कर लोगे। तुम कह रहे हो मैं कि तुम्हारी लाइफ में प्रॉब्लम है, ठीक है, और उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, फिर किस बात की चिंता कर रहे हो? वो तो मरने पे ही साथ में जाएगी। जब ऐसी प्रॉब्लम है जिसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है तो वो तो मरने के साथ ही जानी है, ठीक है। और कुछ कह रहे हैं कि मेरे पास तो प्रॉब्लम ही नहीं है, तो फिर किस बात की चिंता करे? तो अल्टीमेटली क्या है, चिंता मत करे, जो हो रहा है होने दे, देख लेंगे, ठीक है। इसको कहीं पे इस चीज को अपने घर में बना के चिपका लो, रोज देखना, कभी भी नेगेटिव थिंकिंग नहीं आएगी, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये ये छोड़ दोगे ना चिंता, जो होगा देखा जाएगा भाई। अगर इस धरती पे आ गए तो सीधी सी बात है, नेचर ने हमें सेलेक्ट कर लिया भाई। अगर नेचर चाहती तो हमें माँ की कोख में मार देती थी, क्योंकि ये सर्वाइवल ऑफ the fit है, नेचर ही सेलेक्ट करती है, नेचर की मर्जी के बिना आप इस धरती पे नहीं आ पाओगे। और अब आ गए और हाथ पैर जब तक सलामत है तो कुछ ना कुछ तो कर ही लेंगे भाई, कुछ नहीं लगा तो।
तो उस चीज़ की चिंता करो कि यार होगा नहीं होगा, मुझे भाई अभी दो मिनट के बाद का नहीं पता, मैं अभी बोल के चला गया तुमसे कल क्लास होगी, पता चला अभी निकलूँ कोई चटका जाए, गाड़ी चढ़ जाए ऊपर में, चटक गए, ठीक है। चिंता क्यों कर रहे हो भाई, जो होगा देख लेंगे, सीधी सी बात। चलो तो मिलते हैं कल। अगर आप सुबह की क्लास में जुड़ना चाहते हैं तो ग्यारह बजे, और अगर शाम की क्लास में जुड़ना चाहते हो तो सात बजे। तो till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you.